हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे you tube channel में स्वागत है। Welcome to this lesson. तो इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले Bacisity of Amines, Amines की बेसिसिटी देखेंगे। ओके, सब्जेक्ट कौन सा हमारे पास poc-ll सेकंड, जो कि b pharmacy 3rd sem में दिया गया है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे you tube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करना, because हम जब भी वीडियो अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन पहले आपको मिलेगी और आप इजीली हमारे वीडियो देख सकते हो। तो इंट्रोडक्शन देख लेते हैं थोड़ा सा introduction. Amine are similar to ammonia. Okay, base ammonia जो होता है हमारे पास बेस होता है, with one और मोर अल्किल और alkyl groups bonded to the nitrogen atom. तो Amines, Amines क्या है, अ, एक नाइट्रोजन ग्रुप होता है फ्रेंड्स, और उसके, आ, आ, उसकी जो Amines ग्रुप होता है, Amines ग्रुप को आ, एक या एक से ज़्यादा अल्किल और अल्काइल ग्रुप अटैच होते हैं। ओके, यहाँ पर देख लीजिए उसका स्ट्रक्चर दिया गया है अमोनिया का। The classification, तो उसका क्लासिफिकेशन देख लेते हैं। फर्स्ट है हमारे पास primary, okay, primary, primary Amines देख रहे हो आप। नेक्स्ट है हमारे पास सेकेंडरी Amines और लास्ट में हमारे पास टर्शरी Amines. ओके, तो ये सब अमाइन के स्ट्रक्चर है फ्रेंड्स। प्राइमरी Amines मतलब क्या, देख लीजिए यहाँ पर एक ही अल्किल ग्रुप इसको अटैच है। ओके, एक ही अल्किल ग्रुप यहाँ पर अटैच है, आ रहा है आपको। और यहाँ पर देख लीजिए सेकेंडरी के अंदर दो अल्किल ग्रुप यहाँ पर अटैच है और टर्शरी के अंदर यहाँ पर थ्री अल्किल ग्रुप अटैच है। तो ये सब प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी Amines के स्ट्रक्चर्स है। ओके, नेक्स्ट है एरोमेटिक Amines. तो यहाँ पर देख लीजिए एरोमेटिक Amines मतलब क्या, एरोमेटिक रिंग होती है और उसको, अ, Amines ग्रुप अटैच होता है, उसी को हम एरोमेटिक Amines बोलते हैं। यहाँ पर देख लीजिए एनिलिन का स्ट्रक्चर कैसा है। ओके, यहाँ पर डिफरेंट स्ट्रक्चर दिया गया है, इसी को हम एरोमेटिक Amines कहते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास Bacisity of Amines. Main point है Bacisity of Amines, एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर सिर्फ आपको इतना ही लिखना है जितना ही यहाँ पर दिया गया, इस स्लाइड के अंदर दिया गया उतना ही आपको लिखना है। Bacisity of Amines, aromatic amines are the basic in nature. जो भी एरोमेटिक Amines होते हैं वो बेसिक होते हैं। Okay, basic in nature, basic होते हैं। They can accept a proton, वो प्रोटॉन एक्सेप्ट नहीं करते फ्रॉम वाटर, वाटर से वो प्रोटॉन एक्सेप्ट नहीं करते, and form substituted ammonium hydroxide which ionize to form a hydroxyl ions. वो आयोनाइज करके हाइड्रोक्साइल आयन फॉर्म करते हैं। यहाँ पर देख लीजिए एग्जांपल दिया गया है, alkyl group R bond N H two, okay, plus H two O. तो वहाँ पर रिवर्सिबल रिएक्शन है, वहाँ पर क्या फॉर्म होता है देख लीजिए, यहाँ पर क्या फॉर्म होता है, आर एन एच थ्री, मतलब यहाँ का एच जो है एक एच यहाँ पर चला गया और बाद में माइनस ओ एच, यहाँ पर जो माइनस ओ एच बचा हुआ था ओ एच यहाँ पर ओ यहाँ पर जाके अटैच हो जाएगा। बाद में इसकी इरिवर्स, सॉरी रिवर्सिबल रिएक्शन हो जाएगी, R N H three plus O H molecule यहाँ पर बाहर निकल कर जाएगा। Okay, naturally all aqueous solution of amines are in the basic in nature. सारे अमाइन जो होते हैं solution, solution amine solution basic in nature होते हैं। ओके, Being basic in nature aromatic amines react with the acid to form a salts. जो भी Amines जो है रिएक्ट्स विथ एसिड, एसिड से अगर रिएक्ट्स होंगे तो यहाँ पर साल्ट फॉर्मेशन हो जाएगा फ्रेंड्स। ओके, एनिलिन देख लीजिए, यहाँ पर एग्जांपल दिया गया है aniline plus H C L, उसकी एच सी एल के साथ रिएक्शन होती है तो यहाँ पर क्या फॉर्म होगा, एनिलिनियम क्लोराइड। ओके, तो ये सब Bacisity of Amines है friends. Okay, amines basic in nature में होता है, तो इसके एग्जांपल भी यहाँ पर दिया गया है, आप इसे से अच्छे से बना लो। आपको क्या करना है एग्जाम में, ये सिर्फ दो एग्जांपल लिखने हैं। ओके, बा-, बाकी आपको अच्छे मार्क मिल जाएंगे। I hope friends आप सभी को वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो के अंदर कोई डाउट या प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ब-, इसके आगे हम देखेंगे Amines की जो भी रिएक्शन है, प्रिपरेशन रिएक्शन और methods of preparation of amines, ये इन दोनों के बारे में देखेंगे। ओके, तो फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.